नमस्कार, मैं हूं इस्लामुद्दीन खान, आप देख रहे हैं prahar times. आज हम आपको mumbra शहर की दो तस्वीर दिखाएंगे, जिसमें आप पहली तस्वीर देखने के बाद ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आज हमारा शहर किस तरफ जा रहा है, और दूसरी तस्वीर उन बच्चों की है जिनसे आपको सीख लेने की ज़रूरत। सबसे पहले आपको पहली तस्वीर दिखाते हैं जो mumbra शहर की है, जहां सड़कों पर पड़े कचरों का अंबार, या आप यूं कह सकते हैं कि mumbra शहर ही कचरों में है। मगर अब आपको वो दूसरी तस्वीर भी दिखाते हैं जो इन बच्चों ने आज mumbra शहर को दिखाई। ये बच्चे mumbra के माउंट मैरी स्कूल के हैं, जो आने वाले gandhi jynti के अवसर पर रैली निकालकर पूरे शहर को संदेश दे रहे हैं कि किस तरह से आप अपने शहर की सफाई कर सकते हैं। इन बच्चों ने नाटक के जरिए भी ये समझाने की कोशिश की कि कचरे को सड़क पर नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि कचरों को डस्टबिन में डालें ताकि हमारा शहर साफ रहे और इनसे आने वाले बीमारियों से भी बच सके।
हमारे यहाँ पर इस दे हमारे एरिया में, हमारे देश में हर जगह साफ़ सफाई रखना चाहिए, क्योंकि हमें इससे बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है। हमें इस हर जगह पर साफ़ सफाई रखना है, इसलिए आज हम लोगों ने ये सब रैली निकाला ताकि हर इंसान ये देख कर जागरूक हो जाए।
हमने आज ये रैली इसलिए निकाली है कि हम भी चाहते हैं हमारा देश स्वच्छ हो, अच्छा हो, पर ये कोई और भी नहीं करता। बस हम चाहते हैं कि हमारा देश स्वच्छ रहे।
सफाई रख कर हम अपने शहर को, अपने सिटी को साफ सुथरा रखकर सारी बीमारियों से मुक्त कर सकते हैं।
हमारा एम है कि हमारा देश स्वच्छ रहे और हम चाहते हैं कि हम हर एक जगह, हर एक कोना क्लीन रहे, ऐसा नहीं रह जाए कि बच जाए। आज देखा जाता तो स्पेशली mumbra mumbra में बहुत गंदगी है, तो हम उसे साफ़ करना चाहते हैं। अब छोटे छोटे कदम से इंसान बड़ा कुछ कर पाता है, तो इसलिए हम लोग ये रैली निकाले हैं और हमारा यही एक मकसद है कि हम अपने देश को स्वच्छ बनाएं, सुंदर बनाएं।
Maunmeri school के बच्चों ने जो आज संदेश दिया है, उस संदेश से आज हमें और आपको सीख लेने की ज़रूरत है। साथ ही इन बच्चों से उन नेताओं को भी सबक लेनी चाहिए जो सिर्फ इलेक्शन के वक्त साफ सफाई का ख्याल आता है। ऐसे नेताओं को इन बच्चों से सबक लेने की सख्त ज़रूरत है ताकि आने वाले दिनों में इस शहर की सफाई कैसे की जाए, ये नेताओं के भी समझ में आना बेहद ज़रूरी है। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.